आयुर्वेद में हर तरह की बीमारी का संपूर्ण इलाज मौजूद है। प्राकृतिक औषधियों के प्रयोग से कई तरह के असाध्य रोग को साधने में आयुर्वेद ने सफलता पाई है। इन्हीं प्राकृतिक औषधियों में से एक औषधि है ब्राह्मी। ब्राह्मी को ब्रेन बूस्टर के नाम से भी जाना जाता है। ब्राह्मी का उपयोग हजारों वर्षों से आयुर्वेद में किया जा रहा है। जड़ी बूटी के रूप में सबसे ज़्यादा ब्राह्मी के फूल का इस्तेमाल किया जाता है। यह मस्तिष्क के लिए बेहद उपयोगी है, इसलिए इसे ब्रेन बूस्टर भी कहा जाता है। लेकिन ब्राह्मी में कई और भी महत्वपूर्ण गुण होते हैं जिनसे शरीर की अनेक समस्याओं का इलाज संभव है। ब्राह्मी का सेवन करने से तनाव दूर होता है। ब्राह्मी खून को पतला करने में भी मदद करता है, जिससे नसों में रक्त का प्रवाह आसानी से हो सकता है। इसके साथ ही इससे सांस संबंधी बीमारियां भी ठीक होती हैं। तो आइए सुनिए डॉक्टर विनय कुल्लर ने इस बारे में क्या कहा।
ब्राह्मी एक दिव्य औषधि है आयुर्वेद में और ब्राह्मी को बेकोपा मोनेरी कहा गया है, इसका लेटिन नेम है। और ये एक ब्रेन टॉनिक है और ये जो है मेद्य वर्ग में जो है इसको आयुर्वेद में रखा गया है। ब्राह्मी का जो रस है उसमें वो तिक्त और कषाय, तिक्त तिक्त मधुर और कषाय है और इसकी जो पोटेंसी है वो शीत है। और ये एक दिमाग को जो है, दिमाग की किसी भी तरीके की बीमारियों के लिए सबसे उत्तम औषधि जो है आयुर्वेद में इसको माना गया है। किसी भी तरीके की जो अनिद्रा है, इंसोम्निया, इसके अलावा जो है डिप्रेशन है, इसके अलावा एपिलेप्सी है, किसी तरीके के भी जो है किसी भी सीजर्स आते हैं किसी को, तो उसमें भी जो है ब्राह्मी का यूज होता है। ब्राह्मी का स्वरस जो है इसका रस निकाल के उसको हम लोग जो है औषधि रूप में अगर यूज करते हैं तो दिमाग की सारी की सारी बीमारियों में, इवन then जो है किसी के दिमाग का कम डेवलपमेंट अगर हुआ है तो उसको भी जो है ये ठीक कर देता है। और अनिद्रा जैसे रोग में जो है इसका बहुत अच्छा रोल है। प्लस साथ में जो है ये ब्राह्मी जो है इसके अलावा ब्रेन के अलावा जो है और हमारे सिस्टमिक अगर देखा जाए तो श्वास खास वगैरह में भी इसको यूज करते हैं और इसको जो है पेट की व्याधियों में भी इसको दिया जाता है।